बीजेपी में आज बीजेपी के विभिन्न दिग्गज नेता धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, jp nadda, योगी आदित्यनाथ रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। इस बीच बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने Aaj Tak से विशेष बातचीत की। उनकी ये बातचीत।
गुजरात के चुनाव चल रहे हैं, हमारे साथ है बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष jp nadda. नड्डा जी, 27 साल की एंटी इनकम्बेंसी है आपके सामने, इसको किस तरीके से चुनौती के रूप में आप देखते हैं? क्योंकि पिछली बार जब चुनाव हुए थे तो भारतीय जनता पार्टी ढाई दशक के अंदर सबसे कम सीटों पर जीती थी, यानी कि आप 100 का जो सैकड़ा है वो पार नहीं कर पाए थे।
देखिए, सबसे पहली बात तो हिमांशु जी, आप एक बात समझ लीजिए कि एंटी इनकम्बेंसी नाम की चीज गुजरात की धरती पर है ही नहीं। यहाँ एक नया शब्द आया है, वो है प्रो इनकम्बेंसी। लोग भारतीय जनता पार्टी के प्रति रुझान रखते हैं, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के प्रति उनका अथाह प्रेम है और अटूट विश्वास है। और गुजरात जिस तरीके से विकास किया है उसको प्रति बारंबार भारतीय जनता पार्टी को और कमल के निशान को, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की नीतियों को मोहर लगाने का काम गुजरात ने किया है। अब आपने इस चुनाव के बारे में चर्चा की, मुझे लंबा समय हो गया है राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में काम करते हुए। यह चुनाव मैं पहली बार ऐसा चुनाव देख रहा हूं जो एक तरफा चुनाव है और एक तरफा लोगों ने मन बना लिया है कि भारतीय जनता पार्टी को वोट दें। इतने लंबे अंतराल में कई लोग कई तरीके से चुनाव को भटकाने की कोशिश करते हैं। जितना वो भटकाने की कोशिश कर रहे हैं उतनी ही गुजरात की जनता स्पष्ट हो रही है कि उनका हित नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में है, उनका हित गुजरात के विकास में है, उनका हित गुजरात को आगे ले जाने में कमल के निशान में है। इसलिए मैं ये समझता हूं कि यह चुनाव एक तरफा है, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। कुछ पार्टियां आईं, हल्ला किया, हल्ला करने के बाद उनको गुजरात की जनता ने एक तरीके से नकार दिया, उनकी बात भी नहीं सुनी और इसलिए स्पष्ट रूप से लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ चल रहे हैं। और जहां तक विकास का सवाल है, मैं कई बार गुजरात आता रहता हूं, हर बार आता हूं तो गुजरात में कहीं नया हाईवे दिखता है, हर बार आता हूं तो कहीं नया फ्लाईओवर दिखता है, हर बार आता हूं तो कहीं राजकोट में All India Institute of Medical Sciences दिखता है। जब मैं आता हूं यहां पर तो ये गिफ्ट सिटी देखता हूं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का हब देखता हूं। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो विकास के नए-नए आयाम हमको दिखने को मिलते हैं। अभी मैं पिछली बार आया था तो एक ऐसे होटल में ठहरा जिसमें पहली बार मैंने देखा अपने देश में कि उसके नीचे एक रेलवे स्टेशन है। तो ये चीजें जो हमको देखने को मिलती हैं वह गुजरात की धरती पर है और गुजरात के लोगों को विकास में अथाह प्रेम है, मोदी जी में अथाह विश्वास है, अटूट विश्वास है।
सर, इतना कुछ देखने को मिलता है इस गुजरात चुनाव के अंदर, ओवैसी साहब की पार्टी आ गई है, आम आदमी पार्टी की एंट्री हो गई है, आपको लगता है कि इसका फायदा आपको मिलेगा?
देखिए, हम दूसरे के दृष्टि से अपना फायदा देखते ही नहीं है। ये आए, इनका स्वागत है, गुजरात में टूरिज्म करके चले जाएं, ये जाएंगे, इनको भेज देंगे लोग। आपने बहुत पहले, दो महीने पहले मुझसे पूछा था आम आदमी पार्टी, आज मैं आपसे पूछ रहा हूं आम आदमी पार्टी का है क्या यहाँ? और आठ तारीख को मैं और आपसे पूछूंगा कि कितनों पर जमानत जब्त हुई और कितने, कितनी सीटें इनकी साफ हो गई। तो ये बैनर बेस्ड पार्टियां हैं। गुजरात, गो, गोवा में भी गए थे तो बीजेपी से ज्यादा बैनर इनके थे। ये उत्तराखंड में गए थे तो आपने मेरे से सवाल पूछा था कि इस बार तो उत्तराखंड में आपसे आपका साफ सफाया हो जाएगा। ऐसा उनका सफाया हुआ कि 69 सीट्स में लड़े और 68 पर जमानत जब्त करके हटे।
ओवैसी साहब
वो भी आते हैं, घूम करके चले जाते हैं, उनका भी ठीक है। उन्होंने देखिए, वह एक धर्म आधारित पार्टी है और वो धर्म आधारित विषयों को रखते हैं। और गुजरात की जनता सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, इस मंत्र को लेकर के मोदी जी के साथ खड़ी होती है। इसलिए उनको कोई यहाँ पर कुछ मिलने वाला नहीं है। ठीक है, देखिए प्रजातंत्र है हिमांशु जी, प्रजातंत्र में ये पार्टियां आती हैं, अपने अपनी बात को कह के जाती हैं। जिस पार्टी में दम होता है, जिस पार्टी के विचार में ताकत होती है, वो खड़ी हो जाती है।
आपकी लड़ाई गुजरात चुनाव में किस पार्टी से है?
यहां पर एक कांग्रेस पार्टी पुरानी पार्टी है, वैसे तो लड़ाई किसी से है नहीं, लड़ाई दिखती ही नहीं है, लेकिन वो पुरानी पार्टी है, कुछ उसके पुराने नेता हैं, वो छिटपुट कहीं पर कुछ अपनी एक्टिविटी कर रहे हैं, ऐसा ही मुझे दिखता है।
सर, एक सवाल यह है, इस चुनाव में आपने जो वर्तमान में आपके विधायक थे, 44 विधायक, जिनमें पूर्व मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी, पूर्व डिप्टी सीएम हैं नितिन पटेल, भूपेंद्र चुड़ासमा, ये सारे लोगों की टिकट काट दी आपने।
काटी नहीं है, नई जिम्मेवारियों में डाला। ये शब्दावली आपकी है, हमारी नहीं होती। हमारे यहाँ जीवन आजीवन कार्यकर्ता होता है और उसका आदर होता है। उन्होंने जीवन भर काम किया है, लंबे समय तक काम किया है, हम आदर के साथ उनको देखते हैं, लेकिन नई जिम्मेवारियों के साथ जोड़ते हैं। अब जगत प्रकाश नड्डा हमेशा राष्ट्रीय अध्यक्ष तो नहीं रहेगा ना, इतना तो मुझे मालूम होना चाहिए, इल्म होना चाहिए, लेकिन अंतिम सांस तक पार्टी के लिए काम करेगा। तो हमारे यहाँ जिम्मेवारियां मिलती हैं। अब रूपानी साहब है, उनको पंजाब का इंचार्ज बनाया है, वो इतने आतुर हैं पंजाब के काम की दृष्टि से। हमने कहा भी चुनाव हो जाए उसके बाद हम आपके साथ चलेंगे, पंजाब में भी हम फतह करेंगे, अगली बार हमारी सरकार बनेगी।
लेकिन जिनको नई जिम्मेदारी दी है उनमें से ज्यादातर विधायक, डेढ़ दर्जन जो है निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर नामांकन कर रहे हैं।
उनकी इच्छा होती है, कुछ लोग वापस ले लेते हैं, कुछ लोग थोड़े दिनों में वापस ले लेंगे।
आपको लगता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा?
सब कुछ ठीक लगता नहीं, सब कुछ ठीक है। लगने का सवाल तो तब होना जब कोई गड़बड़ हो, ऐसा कुछ नहीं होता। देखिए, जीवंत पार्टी है, परिवार है। आपके बेटा आपसे नहीं नाराज हो जाता है, आपका भाई नाराज नहीं हो जाता है, तो दूसरे दिन मिलके मिल नहीं जाता है, साथ नहीं चलते।